हेलो डियर किड्स माइ सेकेंड बुक को फेंड रेटिंग में आज हम करसिव कैपिटल यस और स्मॉल यस लर्न करने वाले हैं इससे पहले हमने A to R तक के लेटर्स अच्छे से लर्न किये हैं तो चलिए देखते हैं किस तरह से लिखना है जैसे सीतार होता है उसी तरह से यह लेटर है सबसे पहले find out where is the red dot here is the red dot तो मैं थोड़ा सा बुक को जूम कर लेती हूं देखिए कैसे लिखना है here is the red dot फिर third line से first line फिर पीछे जाएंगे गुमा के फिर नीचे second फिर third और इस तरह से हम yes बनाएंगे ओके आप फिर backward then up forward फिर down then half circle और कर्सियों के लेटर जो होते हैं वह बहुत ही मुड़े हुए और उसमें जादा कर्व होते हैं तो आपको कहीं पेपे पैंसिल उठाना नहीं है जैसे ही आप स्टार्ट करेंगे तो एंड तक आपकी पैंसिल चलती रहने चाहिए ओके yes for sun देखी आगे yes किस तरह से लिखना है yes for soft जो बहुत ही soft touch देता है हमें yes for samosa yes for sunday yes for sunflower yes for surprise जो आपको बड़े gift मिलता है न वो surprise ही तो होता है yes for sugar इस तरीके से हमें cursive capital yes लिखना है तो यह तो होगे dotted letters तो चलिए अभी देखते हैं four lines में without dot किस देखिए third line से first line slide पीछे घुमा के नीचे और फिर इस तरीके से हमें curve draw करना है देखिए slanting लाइन और पीछे से यह सीधा ऊपर ले जाएंगे और फिर इस तरह से हमें घुमाना है इसे अप yes yes for so जिसे लगा के हम नहाते हैं इस तरह से आपको cursive capital yes draw करना है ओके तो चलिए देखते अभी cursive small yes किस तरह से लिखना है here is the red dot दोनों भी लेटर सेम है खाली cursive capital yes जो है वो हमें three lines में लिखना है और small जो है वो हमें middle case में two lines में लिखना है देखिए आप पिर से गुमाया नीचे और यह रहा yes for secret जो आपके friends के बीच में होता है yes for sleep sound sleep होना चाहिए तो आपको की memory भी अच्छी रहेगी yes for sound जो आवाज आप सुनते हैं उसे बोलते है yes for snake देखिए यहाँ पे स्नेक का picture है yes for sleeper जो आप पेरो में पहनते है yes for search कुछ गुम गया तो आप ढूंदते हैं गूगल पे भी तो आप search करते हैं yes for scholarship yes for science आपका subject होता है yes for silver medal yes for sunglasses जो आप धूप में पहनते हैं इस तरह से आप cursus small yes लिखेंगे तो चली अभी देखते हैं without dot कैसे लिखे लिखना है देखिए नीचे से उपर फिर स्लाइट गुम आया और यह हो गया yes for sweet corn yes for salary yes for scheme yes for sorry जो आप अपके फ्रेंड्स को बोलते हैं yes for c समंदर इस तरह से आपको cursus capital yes or smallest की practice करनी है आपके textbook or notebook में okay do more practice in your textbook as well as in your notebook okay that's it for today see you soon thank you